Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आप सभी का अपने यूट्यूब के चैनल के ऊपर, जिसका नाम दोस्तों आपके स्क्रीन पे आ चुका है let's create wealth. और आप जानते हैं इस चैनल का मकसद सिर्फ हमेशा से यही रहता है कि आप लोग अच्छी वेल्थ बनाएं, ताकि लॉन्ग टर्म में आपको पैसे का सपोर्ट अच्छा खासा मिल सके। और दोस्तों पैसा है तो रियल बता रहा हूँ आपको, कॉन्फिडेंस लेवल आपका हमेशा ही अप रहेगा। ये बात सुनने में भले अच्छी लगती हो किसी को या ना लगती हो, लेकिन आप जानते हैं पैदा होने से मरने के बीच में ऐसा कोई भी सिंगल काम नहीं हमारी लाइफ में जिसके लिए पैसे का रिक्वायरमेंट नहीं है। तो क्यों ना हम ऐसा काम करें जो कि हमारे पैसे बने। तो दोस्तों आज वीडियो में आपको सिर्फ यही बताने वाला हूं कि ऐसी क्या वजह है कि भारत में लोग 98% लोग स्टॉक मार्केट से लॉस खा रहे हैं। तो यही एक वीडियो है, बहुत लोगों ने डिमांड की थी तो मैंने ये वीडियो बना रहा हूँ। और उससे पहले बताना चाहूँगा, मैंने अभी अभी एक वीडियो अपलोड किया है दोस्तों कि 5 स्टॉक का जिक्र किया है इस वीडियो के अंदर, जो कि आपको कभी भी स्प्लिट या बोनस प्रोवाइड कर सकते हैं। इन स्टॉक को आपको नज़र में रखना है, यदि आपके portfolio में है तो so far so good, hold tight. अगर नहीं है तो उन्हें बाई ऑन डिप कीजिए और SIP mode में इन्हें अपने portfolio में आप शामिल कर सकते हैं। तो कौन सा है ये स्टॉक, या मतलब जिस स्टॉक के बारे में या मैं जिस डिटेल के बारे में बताने वाला हूँ, बस आप लोग ध्यान से सुनिएगा। ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन रहेगी आपके लिए और मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि कोशिश कीजिएगा कि आप लोग इसे पूरा ध्यान से सुनें तो आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों जैसा बहुत सारे आजकल जो नए निवेशक हो गए हैं या नए ट्रेडर, उनको लगता है मार्केट में पैसा कमाना बहुत आसान है। तो अगर स्टॉक मार्केट में पैसा कमाना अब इतना ही आसान है तो 98% लोगों को घाटा क्यों हो रहा है दोस्तों? तो दोस्तों इस बात को मैं बताऊंगा, बहुत ही इत्मीनान से सुनिएगा, ध्यान से। अगर आपके पास पेन, कॉपी, डायरी कुछ भी हो तो मेरी बातों को आप नोट कर लीजिए और इन्हें कभी भी आप चेक कर लीजिएगा। आप हमेशा ही मेरी बातों को खरा पाएंगे, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बनाता हूँ मेरा मकसद व्यू लाना नहीं होता, मेरा मकसद आपकी वेल्थ बनाना है। और ये आप सभी जानते हैं अगर मेरे चैनल पे आप पहले से अवेलेबल हैं। मैं कभी यस बैंक, अशोक लीलैंड पे मैं क्यों वीडियो नहीं बनाता हूँ, क्योंकि मुझे पता है इनमें दम नहीं है कंपनियों में। और आज तक आप मेरे चैनल पे जाइए, एक आध वीडियो ही मिलेगा, वो भी कभी बनाया होगा तो मैंने स्टार्टिंग में। आप देखते हैं कभी नहीं बनाता हूँ मैं वीडियो, मैं हर बार रिपीट करता हूँ वीडियो ताकि अच्छे स्टॉक आपके जहन में हमेशा ही रहें और आप लोग अच्छा पैसा बना सकें। यही मेरा मकसद है और दोस्तों इसी मकसद के साथ मैं काम कर रहा हूँ। और अगर आपको ये मेरी बात अच्छी लगती हो तो आप चैनल पर लाइक कर सकते हैं वीडियो को, और अच्छा लग जाए वीडियो तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और अगर पहली दफ़ा चैनल पे आए तो सब्सक्राइब करना तो दोस्तों मत भूलिए, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो मेरी बात आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकेगी। और यही दोस्तों मेरा मकसद हमेशा से रहा है। तो दोस्तों आप जिक्र करने वाला हूं कि क्या ऐसी वजह है जो 98% लोग घाटा खा रहे हैं हमारे इंडिया के मार्केट के अंदर। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज इंडिया के अंदर केवल और केवल 4% लोग ही स्टॉक मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं। इसका मतलब सीधा सीधा ये है दोस्तों कि 96% मार्केट से दूर हैं लोग। और बहुत ही मज़े की बात यह है दोस्तों, बीते एक साल में मतलब कोविड के दौरान ये जो डाटा निकल के आया है बहुत तेज़ी से ऊपर बढ़ता दिखाई दिया ये ग्राफ। उससे पहले दोस्तों केवल 1.7% लोग स्टॉक मार्केट में थे, मतलब आज से करीब 1 से 1.5 साल पहले की बात करें, और अभी 4% लोग कोविड के बाद मार्केट में इंट्रोड्यूस हुए नए, तो ये परसेंटेज बहुत तेज़ी से बढ़ा है। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर ये परसेंट 4 की जगह 10 हो गया जिस दिन, तो आप बिलीव नहीं करेंगे दोस्तों स्टॉक मार्केट में कितनी ह्यूज अमाउंट की लिक्विडिटी आएगी। ना तो फिर FII market को हिला पाएगा ना DII दोस्तों, क्योंकि इतने अधिक लोग रिटेलर आ चुके होंगे मार्केट के अंदर। और दोस्तों आज से करीब 1.5 साल पहले केवल और केवल 3 करोड़ से भी लोग कम थे स्टॉक मार्केट में, जो कि 7 करोड़ से ज़्यादा अभी मार्केट के अंदर आ चुके हैं। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है हमारे देश के लिए और हमारे indian stock market के लिए भी, साथ ही साथ हमारे ऐसे इन्वेस्टर्स के लिए भी। तो आप इस बात को रखिएगा माइंड में। अब मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, उससे पहले मैं आपको ले चलता हूँ एक ब्लैंक पेज के ऊपर, तो वहाँ पे आपको अच्छे से मैं समझा पाऊँगा दोस्तों। तो दोस्तों एक ब्लैंक पेज मैंने आ गया है, आप इसके ऊपर आपको मैं कुछ लिख के बताऊंगा और समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप लोग को अच्छे से मेरी बात समझ में आ सके। तो दोस्तों आपको बता रहा हूं कि भारत के मार्केट में अभी फ़िलहाल 4% लोग स्टॉक मार्केट में एक्टिव हैं इंडिया के अंदर दोस्तों। और यही दोस्तों बात करें अगर हम अमेरिका की, तो दोस्तों बहुत बड़ा चेंज है, 54% लोग एक्टिव हैं अमेरिका के स्टॉक मार्केट में। इसका मतलब क्या है दोस्तों, इंडियन लोगों को भरोसा नहीं है ज़्यादा स्टॉक मार्केट पे, और अमेरिका को इंडिया मतलब स्टॉक मार्केट पे ज़्यादा भरोसा है। इसकी वजह कहाँ से निकल के आती है? वजह दोस्तों ये है कि हमें बचपन से यही पढ़ाया गया है कि हम लोग पढ़ लिख के बस केवल एक जॉब करें या एक नौकरी करें। हम लोगों ने कभी फाइनेंशियल चीज़ों को बताया ही नहीं गया है। इसीलिए इंडिया में बच्चा पैदा होता है और बड़ा होना शुरू होता है तो उसको सिर्फ एक ही बात बताई जाती है, बेटा पैसा सेव करो। तो मतलब हमारा ध्यान टोटल सेविंग पे रहता है। और फॉरेन में आपको सेव नहीं करना, आप अपने पैसे को बढ़ाना है तो आप इन्वेस्ट करो। तो वहाँ पे वो लोग इन्वेस्ट करने के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों इन दोनों चीज़ों में एक बहुत बड़ा मैसिव चेंज है और मैसिव डिफरेंस भी है, जो सभी लोग स्टॉक मार्केट में वो सब जानते हैं कि सेविंग में 5% साल का मिलना मुश्किल है, वहीं इन्वेस्टिंग में अगर 500% भी मिल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो दोस्तों किसका पैसा ज़्यादा बनेगा, किसको कॉन्फिडेंस ज़्यादा आएगा, तो आप समझ रहे हैं सीधा सीधा दिखाई दे रहा 4% और 54%, कॉन्फिडेंस किधर ज़्यादा है ये आप समझ सकते हैं। पहली चीज़ तो ये। अब लोग इंडिया में घाटा क्यों खाते हैं, ये मैंने थोड़ा एनालाइज करने की कोशिश की है। तो पहली चीज़ तो मुझे समझ में आई दोस्तों, यहाँ पे लोगों को प्रॉपर नॉलेज नहीं है। नॉलेज का जो कमी है स्टॉक मार्केट में लोगों को, इससे उन लोगों को घाटा होता है। दूसरी चीज़, बहुत जल्दी में हैं कि मतलब पैसा आज लगा दें और 5 साल ना हो और हम मिलीनियर बन जाएं, जो कि पॉसिबल नहीं है दोस्तों, आप जानते हैं। तो आप लोग LIC करते होंगे दोस्तों, आप लोग FD करते होंगे बैंक के अंदर दोस्तों, आप लोग बीसों साल लोग वेट करते हैं तब जाके पैसा कोई 4 से 5 गुना होता है। लेकिन स्टॉक मार्केट में अगर आप 2000 लगाते हो तो उम्मीद करते हो कि दूसरे दिन 5000 हो जाए, तो ये क्या पॉसिबल है? कोई चमत्कार तो हो नहीं रहा है, आपके पैसा तुरंत बढ़ जाएगा। अगर ऐसा हो रहा है तो दोस्तों कहीं ना कहीं फ्रॉड भी हो सकता है आपके साथ, ये आप बात को ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों इस बात को आप माइंड मेकअप कीजिए। तो ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं करनी है पैसा बनाने में, केवल और केवल क्वालिटी स्टॉक में ही फोकस रखना है अपना और उसी में ही आपको इन्वेस्ट करना है ताकि आपकी Wealth बने ही और साथ ही साथ आपका पैसा भी, कैपिटल हमेशा ही आपका सेव रहे। दोस्तों मुझे जो तीसरा रीज़न समझ में आया, लोग इंट्राडे में ज़्यादा फोकस करते हैं इन्वेस्टिंग को। आपको पता है मार्केट में हमेशा टू हैंड्स रहते हैं, एक हैंड होता है दोस्तों वीकर हैंड, एक होता है स्ट्रॉन्ग हैंड। वीकर हैंड दोस्तों हमेशा ट्रेडर को कहा जाता है, स्ट्रॉन्ग हैंड हमेशा इन्वेस्टर को कहा जाता है। और इतिहास गवाह है दोस्तों कि वीकर हैंड से पैसा हमेशा स्ट्रॉन्ग हैंड में शिफ्ट होता है, इसीलिए ट्रेडर घाटा खाते ही जाते हैं और इन्वेस्टर पैसा बनाते ही जाते हैं। ये चीज़ आप समझ लीजिए, बहुत ही काम की चीज़ बता रहा हूँ दोस्तों, ये कहीं नहीं मिलेगी यूट्यूब पे। लोग सिर्फ स्टॉक डालते हैं ताकि वो व्यू लेके आ जाएँ। मेरा मकसद व्यू नहीं, मेरा मकसद आपको समझाना है कि आप ये चीज़ों को समझेंगे तो ही आप मन बनाएंगे कि हमें इसे लॉन्ग टर्म के लिए रखना है। आप भले ही 1000 रुपये ही क्यों ना लगाएं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप 1000 लगाइए या 10 लाख लगाइए, पर कोशिश ये कीजिए जो भी स्टॉक में आप पैसा लगाइए वो एक तो क्वालिटी स्टॉक होना चाहिए, पहली इंपॉर्टेंट चीज़। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आप पेशेंस रखेंगे तो आप वाकई में इतनी अच्छी पैसे बना सकते हैं कि इसका कोई जवाब नहीं है। और दोस्तों जो मुझे एक और चीज़ समझ में आई, जहाँ पे लोग फ्यूचर एंड ऑप्शन में जो काम करते हैं दोस्तों, वहाँ रिस्क बहुत इन्वॉल्व है। जब मार्केट ईजिली आपको रिवॉर्ड देने के लिए तैयार है तो आप रिस्क क्यों ले रहे हैं? बिजनेस को स्टडी करें दोस्तों, आप कंपनी के प्राइस को स्टडी मत करें कि प्राइस क्या दिखाई दे रहा है। अगर आप बिजनेस स्टडी करेंगे दोस्तों तो दोस्तों स्टॉक मार्केट से आप कभी भी घाटा नहीं खाएंगे। कोशिश करें। और ऐसा नहीं है कि सारे यूट्यूबर ऐसे ही हैं स्टॉक मार्केट में जो वीडियो बना रहे हैं, बहुत सारे ऐसे यूट्यूबर भी हैं जो एक क्वालिटी नॉलेज देते हैं ताकि आप लोग मार्केट में रुक सकें। और अगर आप मार्केट में रुकना आपने सीख लिया, पेशेंस बनाना सीख लिया, तो Wealth बनाने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों आप कोई भी स्टॉक उठा लीजिए, जो क्वालिटी है उसका 5 ईयर से 10 ईयर का आप डिटेल निकाल लीजिए, देख लीजिए पैसा कितना मैनीफोल्ड होता है। लेकिन अब जल्दीबाजी में रहेंगे तो कुछ नहीं मिल रहा है। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट करते हैं दोस्तों मैंने DEEPAK NITRITE लिया 1500 में, 1600 में बेच दिया। अब किसने कहा था बेचने के लिए? मैं तो हमेशा बोल रहा हूँ, 400 रुपये से चिल्ला रहा हूँ कि मत बेचो मत बेचो, ये एक क्वालिटी स्टॉक है, इसमें बहुत बड़ी Wealth बन सकती है। और आप देख ही रहे हो कहाँ से कहाँ है स्टॉक। ऐसा एक नहीं, BAJAJ FINANCE 1700 से चिल्ला रहा हूँ, आज 6000 पार है दोस्तों।
बजाज फिनसर्व 4200 पे बताया था, आज 13,000 के अराउंड आ चुका है। INDIAMART 2200 पे बताया था, 9,950 का हाई लगाया। FL 1500 पे बताया था, वो 6300 का हाई लगा चुका है। NAVIN FLUORINE 1300 पे बताया था, वो 3500 पे है। तो दोस्तों एक स्टॉक नहीं है, आप जाके मेरे चैनल पे वॉच आउट कीजिए, बहुत सारे मैंने स्टॉक बहुत नीचे के लेवल पे बताए हुए हैं। SRF बताया था 2200 पे, आप देख लीजिए 8000 के अराउंड घूम रहा है। तो क्वालिटी स्टॉक में आप पैसा लगाइए, पैसा बनेगा, बेफिक्र रहिए और मैं बचिए, कोशिश कीजिए कि ट्रेडिंग वेडिंग से आप दूर रहिए। इसके लिए बहुत एसेस चाहिए और साथ ही साथ पैसा बहुत चाहिए दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा, मार्जिन का इस्तेमाल तो कभी गलती से भी मत कीजिएगा भूल के, ठीक है दोस्तों। आपको ये मेरी बात समझ में आई हो तो अच्छी बात है दोस्तों, आप लाइक कीजिएगा वीडियो और पहली दफ़ा सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.